हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी साथी? मैं विक्रांत चौधरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार फिजिक्स वाला के एप्लीकेशन पर। आशा और उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सब लोगों की तैयारी भी बहुत ही बेहतर चल रही होगी। तो कैसे हैं साथियों, आप बताइएगा जरा, जुड़िएगा जल्दी से भाई। कैसे हैं आप सभी साथी बेटा और कैसी चल रही है आपकी तैयारी भाई? जल्दी से बताइएगा कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी। तो आ जाइएगा साथियों, आज है दिल्ली सल्तनत का पार्ट फोर, यानी कि आज दिल्ली सल्तनत का हो जाएगा the end. और फिर कल मिलेंगे आपसे एक नए टॉपिक के साथ, मुगल सल्तनत के साथ। तो जल्दी से जुड़ जाएगा। अब हम धीरे धीरे ही सही लेकिन सेशन या क्लास की समाप्ति की तरफ बढ़ते हुए, है ना भाई? तो चलो जल्दी से जुड़ जाओ भैया एक बार और बता दो जरा कैसे हो भैया आप लोग। और जितने भी साथी यहां पर जुड़ चुके हैं उन सभी साथियों को मेरी तरफ से नमस्कार जी, राम राम जी, राधे राधे, जय श्री राम, वंदे मातरम, जय हिंद, सलाम, सत श्री अकाल, आदाब, good morning, good afternoon, good evening. तो कैसे हो भाई, जल्दी से जुड़ जाओ बेटा एक बार, जल्दी से बेटा। तो कल हमने क्या पढ़ा था साथियों? दिल्ली सल्तनत पार्ट तीन, और पार्ट तीन में भी क्या पढ़ा था हमने? तुगलक डायनेस्टी। किसके बारे में? तुगलक डायनेस्टी के बारे में हमने पढ़ा था साथियों, ठीक है। तो आज जो हम बात करेंगे साथियों, सैयद डायनेस्टी और लोदी डायनेस्टी, दोनों बहुत छोटे छोटे डायनेस्टी हैं, ठीक है ना। जो सैयद डायनेस्टी है साथियों चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक शासन करेगी, और जो लोदी डायनेस्टी है वो फोर्टीन फिफ्टी वन से लेकर के फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स तक काम करेगी। उसके बाद साथियों अगर टाइम बचा तो पूरे एमसीक्यू डिस्कस करेंगे साथियों पूरी दिल्ली डायनेस्टी से रिलेटेड, ठीक है भाई। तो चलिएगा, पढ़ते रहिएगा अब तसल्ली से। अगर बेटा एमसीक्यू तक पहुंचना है बिना किसी अड़चन के तो पढ़ते रहिएगा, फिर मैं लास्ट में आपके एमसीक्यू भी करा दूंगा बेटा। बाबू चैट खोल दो। तो चलो भाई अब शुरू करते हैं बेटा आप लोगों के साथ सेशन को भाई। तो सैयद वंश बेटा, जिसका संस्थापक साथियों आपका कौन है? खिज्र खान नाम का कोई व्यक्ति है बेटा, ये रहा।
ठीक है ना। फिर कोई मुबारक शाह नाम का रहा होगा, कोई मोहम्मद शाह रहा होगा, और फिर अलाउद्दीन आलम शाह ये अंतिम। कोई इतना बड़ा साम्राज्य साथियों ये नहीं है कि इसको इतना ज्यादा पढ़ा जाए, लेकिन जिसके बारे में भी कोई क्वेश्चन अगर आ जाते हैं तो हम फिर भी डिस्कस कर लेते हैं बेटा इसे, ठीक है ना। चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन बेटा। चलिएगा सैयद वंश। The Sayyid dynasty was founded by Khizr Khan the general of Timur Lang बच्चे। तो ये कौन था? तैमूर खान का सेनापति था तैमूर लंग बेटा। कल हमने इसके बारे में पढ़ा था। ये बेटा एक इन्वेडर्स था। क्या था? एक इन्वेडर्स था। कहां का? मंगोल का भैया। और इसने बच्चे तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में दिल्ली को लूटा था, अगर याद हो आपको, है ना। तो जब ये दिल्ली को लूट करके वापस जा रहा था तो भाई इसने अपना सेनापति जो था खिज्र खान, इसको दिल्ली का शासन दे दिया कि भाई आज से दिल्ली तुम देखोगे, आज से दिल्ली आपकी तुम्हारी है साथियों। This dynasty was the fourth dynasty of the Delhi dynasty, यानी कि दिल्ली राजवंश का साथियों ये चौथा वंश आपका माना जाता है। चौथा राजवंश था जी ये दिल्ली वंश का बेटा, ठीक है भाई। This dynasty ruled the Delhi Sultan from 1414 to 1451, यानी ये 1414 से लेकर के चौदह सौ इक्यावन तक इसने शासन किया है। Khizr Khan was the founder of Sayyid dynasty साथियों, सैयद वंश का संस्थापक था। He was the commander of Timur Lang बेटा। While returning from India Timur Lang appointed Khizr Khan as the ruler of Multan, Lahore and Dipalpur बेटा। मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का इसको राजा बना करके चला गया। Khizr Khan did not assume the title of Sultan, he was satisfied with the title of Raiyat ए आला। भैया सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है बेटा ये वाला, और यहीं से आपका क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया है कि बताएगा कि दिल्ली के किस सुल्तान ने सुल्तान की उपाधि नहीं धारण की और उसने अपने आप को रैयत ए आला कहलवाया, ऐसा कौन सा सुल्तान हुआ है? तो साथियों सैयद वंश का जो संस्थापक था खिज्र खान, इसने अपने आप को रैयत ए आला आपका कहलाया बेटा।
He allowed only the names of the Tughlaq rulers to appear on his coins. यानी कि साथियों इसने अपने कोई सिक्के भी नहीं चलाए। इससे पूर्व के जो एक राजवंश था तुगलक डायनेस्टी, तो जो वो सिक्के चल रहे थे, इसने भैया मार्केट में वही सिक्के रखे कि मैं अपने राज पर ज्यादा बोझ नहीं बढ़ाना चाहता, तो इसी ने बेटा आपका लिया। Khizr Khan died on May 1421 साथियों, 1421 ईस्वी में इसकी मृत्यु आपकी हो गई है साथियों। किसकी? खिज्र खान की। खिज्र खान के बाद इसका बेटा है Mubarak Shah. After the death of Khizr Khan, his son Mubarak Shah ascended the throne of Delhi and assumed the title of Shah साथियों। यानी कि जब खिज्र खान की मृत्यु हुई तो उसका बेटा मुबारक शाह साथियों राजगद्दी पर बैठता है, जो अपने नाम के पीछे क्या लगाता है? शाह लगाता है साथियों। ये बहुत आएगा भैया पेपर में, ये ये वाली book. Yahya bin Ahmad Sirhindi was patronised by Mubarak Shah साथियों, क्योंकि ये जो याहिया बिन अहमद सरहिंदी है ये किताब लिखेगा जिसका नाम है साथियों तारीख ए मुबारक शाही। तो ये मुबारक शाह के बारे में जानकारी इस किताब में मिलेगी जो किसने लिखी है? याहिया बिन अहमद सरहिंदी। ठीक है ना, किसके बारे में लिखी है? मुबारक शाह के बारे में। मुबारक शाह कौन है भैया? आपका खिज्र खान का बेटा है। ठीक है भाई, क्लियर भैया? यहां तक क्लियर बेटा? यहां तक क्लियर भैया? In this a city named Mubarakabad, यानी कि मुबारकाबाद नाम का एक शहर भी इसने बसाया है। In 1434 on the banks of river Yamuna, Yamuna पे बसाया तो सीधी सी बात है दिल्ली में ही बसाया होगा बेटा। ठीक है जी। Mubarak Shah died on February 1434 बेटा। ठीक है जी। Alauddin Alam Shah was the last ruler of Sayyid dynasty. ठीक है जी, तो सैयद वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? अलाउद्दीन आलम शाह। अब हम बात करें साथियों लोधी वंश की, ये बेटा लास्ट डायनेस्टी है, लास्ट एम्पायर ऑफ दिल्ली सल्तनत, यानी कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम साम्राज्य है जी लोधी वंश बेटा। इसका संस्थापक कौन है? बहलोल लोधी। चौदह सौ इक्यावन से लेकर के चौदह सौ नवासी तक इसने शासन किया बेटा। ठीक है ना, ये बहलोल लोधी बेटा सबसे लंबा कार्यकाल रहा था बेटा इसका, सबसे लंबा। इससे ज़्यादा लंबे समय तक दिल्ली का कोई सुल्तान आपका अपनी गद्दी पर नहीं बैठ पाया था। तो वो है जी आपका कौन? ये बेटा। चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी, यानी कि लगभग लगभग थर्टी एट ईयर्स ये राजगद्दी पर बैठा था बेटा। फिर इसका बेटा सिकंदर लोदी आया, फिर बेटा इब्राहिम लोदी आया। ठीक है तो इसे पढ़ लेते हैं बेटा। The founder of the Lodi dynasty was Bahlol Lodi बेटा। बहलोल लोदी था साथियों। He sat on the throne of Delhi on April 19 1451 with the title of Bahlol Shah Ghazi के नाम से राजगद्दी पर बैठा। The credit for the establishment of the first Afghan state at Delhi is given to Bahlol Lodi साथियों। देखिएगा, जो अभी तक बेटा गुलाम वंश आया, खिलजी आया, तुगलक आए, सैयद आए, ये सारे के सारे बेटा तुर्क थे, तुर्किस थे सारे के सारे। लेकिन जब लोदी वंश आया तो ये तुर्किस नहीं थे बेटा, ये कहाँ से थे? अफ़गानिस्तान से बिलोंग करते थे। तो ये दिल्ली सल्तनत काल में दिल्ली पर शासन करने वाला पहला अफगान राजवंश हुआ है बेटा। अक्सर पूछता है बेटा इस क्वेश्चन को, ठीक है भाई। पहला अफगान स्टेट या पहला अफगान डायनेस्टी कौन था जिसने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया, तो उसका नाम क्या है जी आपका? बहलोल लोदी या लोदी डायनेस्टी बेटा। He got the Bahloli coins in circulation. इसने बेटा अपने नाम से कोई बहलोली सिक्के चलाए होंगे बेटा। The main success of Bahlol Lodi was to include the state of Jaunpur 1484 in the Delhi Sultanate. यानी कि जो जौनपुर बेटा पहले आपका स्वतंत्र था तो उसने इसको जीत करके बेटा अपनी दिल्ली सल्तनत में मिला दिया और यही इसकी साथियों सबसे बड़ी सफलता मानी जाती है। After ruling for 38 years he died in 1489 बेटा, यानी कि लगभग लगभग 38 साल शासन करने के बाद इसकी चौदह सौ नवासी ईस्वी में मृत्यु आपकी हो जाती है साथियों। सिकंदर लोदी देखिएगा, निजाम खान, इसका जो रियल नेम है बेटा, क्या है इसका ये रियल नेम है बच्चे? Nizam Khan the son of Bahlol Lodi sat on the throne of Delhi on July 17, 1489 AD with the title of Sultan Sikandar Shah. Sultan Sikandar Shah के नाम से बहलोल लोदी का बेटा जिसका वास्तविक नाम निजाम खान था, ये राजगद्दी पर बैठा है। In 1504 AD he established the city of Agra.
तो इसने साथियों आपका 1504 ईस्वी में आपका एक शहर बसाया है आगरा। बेटा कोई मुझे बता देगा किस नदी के किनारे पर है आगरा? मुझे दरअसल पता नहीं है, जरा बताइएगा कमेंट करके बेटा, मैं भी देखूँ कितने बच्चे एक्टिव हैं इस बैच में कि आगरा शहर किस नदी के किनारे पर है। जी गुड आफ्टरनून बेटा, जल्दी जल्दी बताइएगा जरा हम भी देखें, क्योंकि कुछ बच्चे मुझे कम से दिखाई दे रहे हैं आज जो एक्टिव हैं। दो आंसर आए बेटा अभी तक बस। जल्दी जल्दी बताओ बेटा, आगरा किस नदी के किनारे पर स्थित है? चलिएगा बेटा, तो बिल्कुल सही आंसर दिया है यमुना जी के किनारे पर बेटा। आगे देखते हैं, there he also built a fort which was famous as Badalgarh Qila, यानी कि जहाँ इसने आगरा शहर बसाया वहाँ पर बेटा इसने एक किला भी बनाया जिसका नाम बादलगढ़ है। In 1506 AD Agra was made the capital by Alek Sikandar Lodi बेटा। तो सिकंदर लोदी ने साथियों 1506 ईस्वी में आगरा को अपनी राजधानी बनाया है। तो ये पहला उदाहरण है साथियों कि जब राजधानी दिल्ली से हटकर कहां गई है? आगरा। अभी तक पूरी दिल्ली सल्तनत की जो राजधानी चलती आ रही थी वो दिल्ली चलती आ रही है, तो पहली बार राजधानी जो बनाई गई है वो आपकी आगरा 1506 ईस्वी में किसने बनाई है? सिकंदर लोदी ने आपकी बनाई है बेटा। ये है साथियों बादलगढ़ फोर्ट, ठीक है जी, बादलगढ़ फोर्ट के अवशेष है बेटा ये। आगे देखिएगा, Sikandar Lodi introduced Gaz e Sikandari, the authentic scale of measurement for land बेटा, यानी कि भूमि मापन के लिए इसने गज ए सिकंदरी नामक पैमाना चलाया। One yard was usually thirty inches बेटा, थर्टी इंच मतलब आपका ढाई फीट के आसपास का, भाई एक फीट में आपकी बारह इंच होते हैं, तो तीस इंच में कितने, लगभग लगभग ढाई फीट के आसपास बेटा, ढाई फीट के आसपास का इसने एक पैमाना चलाया जिसका नाम रखा गया साथियों गज ए सिकंदरी।
ठीक है भाई, चलिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत बार पेपर में ये पूछा गया। Sultan Sikandar Lodi who wrote Persian poems with the title Gulrukhi, यानी कि ये बेटा खुद अपनी कविताएँ लिखते था जिसमें इसका नाम क्या लिखा जाता था, गुलरुखी बाय this surname. यानी कि सिकंदर लोदी कवि भी था जो अपने आप को बेटा गुलरुखी के नाम से क्या लिखता था, कविताएँ लिखता था साथियों। कौन? सिकंदर लोदी। ठीक है, आगे देखिएगा, It banned Muslims for taking out taziya, यानी कि साथियों इसने मुसलमानों का एक जो धार्मिक यात्रा होती है ताजिया, इसने वो निकालने पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। ताजिया आप समझते हो बेटा, आपने बहुत सारे सीरियल या बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा कि जब इसमें देखा होगा कि कुछ मुस्लिम लोग होते हैं बेटा, युवा जो होते हैं साथी, वो नंगे रहते हैं और एक बेल नुमा सी अपने शरीर पर मारते रहते हैं, या अल्लाह या अल्लाह ऐसे करके खून में लथपथ होते हैं बेटा। ऐसे बहुत सारे सीरियल या बहुत सारी फिल्मों में ये सीन देखा होगा, देखा या नहीं देखा बेटा? तो वही साथियों ताजिया कहलाता है। ठीक है, जो शायद हुसैन शाह की कुर्बानी के दिवन के तौर पर आपका मनाया जाता है, शायद ये अभी कल परसों या ईरान में भी मनाया गया है, है ना। तो इसने उसको बैन कर दिया था बेटा। ठीक है, चलिएगा आगे। Moth mosque was built by Sikandar Lodi. Sikandar Lodi का कोई वजीर था साथियों जिसने मोठ की मस्जिद बनाई थी। मोठ एक जगह है साथियों, कहां पर? दिल्ली। कहां पर? दिल्ली में साथियों। नहीं देखा? अच्छा जी, चलो कोई बात नहीं है। Sikandar Lodi died on November fifteen one seven due to throat disease. भैया गले की बीमारी के कारण इसकी मृत्यु कब हो जाती है? 1517 में बेटा। ये मोठ की मस्जिद है साथियों। पता नहीं यार आप लोगों ने भी कुछ देखा हुआ या नहीं देखा, पता ही नहीं है भाई। हैं, इतने सीधे बच्चे पता ना कहां से आ गए, जिनको बेचारों को कुछ नहीं पता यार। हैं, हैं बेटा, ऐसे जीवन कैसे कटेगा यार आपका, इतने सीधे सज्जन पुरुष।
ठीक है भैया, क्लियर है भाई? चलिएगा बेटा, मियां भोइया कौन था ये? वजीर ऑफ सिकंदर लोदी। क्या हो गया बेटा? सर यह बैच कब तक पूरा हो जाएगा? एग्जाम से पहले हो जाएगा? नहीं, एग्जाम के बाद होगा। बेटा कैसी बात, आप लोग कैसी कैसी बात करते हो यार? एग्जाम के बाद क्यों कंप्लीट होगा? क्या फायदा उस बैच का फिर यार, एग्जाम के बाद होगा ये कंप्लीट। एग्जाम से पहले बेटा इसकी डेट दी हुई है। कैसी बात, आप लोग ऐसी बात क्यों सोचते हो और कहां से इतना दिमाग लगाते हो भाई? मतलब हम इतने बेवकूफ आदमी हैं कि आपके लिए कोई बैच लेकर के आए, इसमें इतने सारे टीचर, इतनी सारी फैकल्टी आपको पढ़ा रही है एक साथ में, छह छह सात सात क्लासेस आपकी चल रही है कि वो बैच आपका एग्जाम के बाद तक लेकर के जाएंगे। वाह मेरे लाडलो, कितने तेजस्वी हो यार आप लोग, इतनी बुद्धि कहां से लगाते हो हैं? वास्तव में आपको तो यार भारत रत्न, नोबल पुरस्कार, आईफा पुरस्कार, फीफा पुरस्कार, क्रिकेट वर्ल्ड कप सारे मिलने चाहिए यार, इतनी अच्छी सोच के लिए। हकीकत में यार भेजूंगा बेटा आप सबका नाम मैं आगे अब की बार की सारे अवार्ड अब की बार आप लोगों को ही मिलने चाहिए भाई, इतने बढ़िया बढ़िया सोच दिमाग से लगाने के लिए, दिमाग लगाने के लिए बेटा। किसी को बेटा कोई सा और भी चाहिए ना, बता देना भैया कोई और अवार्ड। चलो तो इब्राहिम लोदी की बात कर लेते बेटा, कौन है ये? After the death of Sikandar Lodi, his eldest son, बड़ा बेटा Ibrahim, sat on the throne of Agra with the title of Ibrahim Shah. Ibrahim Shah के नाम से गद्दी पर बैठा। In 1517 AD there was a war between Ibrahim Lodi and Rana Sanga in which the Lodis were defeated बेटा, यानी कि इन दोनों के बीच में एक लड़ाई भी हुई थी साथियों, जिसे हम कहते हैं बैटल ऑफ घटोली।
Battle of Ghatoli. Ghatoli बेटा एक जगह पड़ती है साथियों, आगरा और राजस्थान के बॉर्डर पर साथियों। तो उस युद्ध में इब्राहिम लोदी की हार हुई थी आपकी राणा सांगा के द्वारा बेटा। ठीक है, चलिएगा। अमंग the sardars, यानी कि सरदारों में पंजाब का शासक दौलत खान लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां ने काबुल के तैमूर वंशी शासक बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया जी, बाकायदा न्योता कि ऐसे है बाबर साहब हैं, ऐसा है बाबर जी, आओ दिल्ली आगरा लूटो, और जब लूट लो तो उल्टे चले जाना यहां से, शासन हमें छोड़ जाना। कितने बेवकूफ आदमी थे ये सारे के सारे। इन्होंने भैया बाबर को बुला लिया कि बाबर आएगा, बाबर है अफगानिस्तान में, फरगना एक जगह पड़ती है वहां पर। जो तो जो इसके चाचा थे, चच्चा जान थे ना आलम खान लोदी, ये चच्चा जान, कोई पंजाब का था दौलत खान लोदी, और तो और बेटा राणा सांगा ने भी न्योता दिया था बाबर को भारत आने पर कि जी ऐसा है बाबर साहब, इब्राहिम लोदी को हम तो हरा नहीं पा रहे सारे मिल करके, आप आओ और जीत लो आगरा को। इनके दिमाग में क्या बात थी कि बाबर आएगा, जीतेगा और वो तो अपना साम्राज्य वहां चला रहा है तो उल्टा चला जाएगा। अब भैया बाबर आ गया, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया। अब बाबर का बदल गया मन कि यार मैं वहां छोटी सी रियासत, इतनी सी रियासत में मैं वहां शासन कर रहा हूं, रोज मुझे वो सैबानी खान आकर के हरा देता है, रोज मेरा शासन छीन लेता है वहां। सैबानी खान था इसका एक प्रतिद्वंदी बाबर का वहां पर। तो इससे तो अच्छा मैं यहाँ सोने की चिड़िया इतने बड़े साम्राज्य पर ना शासन करूं, जहां ये आपस में लड़ते फिरते हैं, मैं मजा लूंगा इसके बीच में। बाबर का मन बदल गया, आ गया और भैया, और ये फिर मुंह देखते रह गए सारे के सारे, ये क्या हो गया। चलिएगा आगे। Ibrahim Lodi was defeated by Babur in the first battle of Panipat on 20 April 1526 AD बेटा, पहली बैटल बेटा। और भैया इसमें ही पहली बार तोप खाने का प्रयोग किया गया था। बारूद को क्या कहते हैं भाई इंग्लिश में यार? आर्टिलरी, आर्टिलरी लिख लो, यानी कि तोप खाना। पहली बार बेटा भारत में किसी आक्रमण में तोप खाने का प्रयोग किया गया है तो वो ये है। He was killed in this battle. कौन? इब्राहिम लोदी।
यानी कि इब्राहिम लोदी भैया दिल्ली सल्तनत का एकमात्र शासक था जो किसी युद्ध भूमि में मारा गया है, वरना एक भी राजा या एक भी सुल्तान आपका नहीं मारा गया था साथियों बैटलफील्ड में। ये एकमात्र सुल्तान है। This war proved epoch making and the Mughal dynasty was established in India. तो इस तरीके से साथियों दिल्ली सल्तनत का एंड होता है और अब भारत में मुगलिया सल्तनत शुरू हो जाती है। मुगलिया सल्तनत साथियों इस तरीके से आपकी शुरू हो जाती है। चलो तो भैया अब आप भी शुरू हो जाओ, हैं, अब आप भी शुरू हो जाओ भैया फटाफट आंसर देने में। पूरा बेटा दिल्ली डायनेस्टी रिवाइज करेंगे। Who formed Turkan e Chahalgani और चालीसा दल विद 40 तुर्किश सरदार? Aibak, Iltutmish. Good night बेटा, गुड नाइट बाबू, अच्छे अच्छे सपने देखो, हैं, किसी का डांस देखो नाचते हुए, पढ़ते हुए, मुस्कुराओ जाकर के भैया, खूब नींद लो और पाँच छह दिन मम्मी आपको गाली देती रही आपकी, पर आप फिर भी ना उठो, खूब जाकर के सो बेटा राहुल जी। भगवान तुम्हें कुंभकर्ण के परिवार में शामिल करवा दे, छह महीने सो आप। हम्म, बिल्कुल भी नहीं। इतने बेटा हम इनके बारे में डिटेल ना पढ़ लेंगे। 1211 से 1236 इतने पोल लगाएँगे। रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत, दिल्ली को राजधानी बनाया इसने। दिल्ली को क्या बनाया था भैया? कैपिटल बेटा इसने। इल्बरी तुर्क था ये, इल्बरी तुर्क। क्या कहा जाता है इसे? स्लेव्स ऑफ स्लेव। क्या कराई थी इसने? कुतुब मीनार कंप्लीट कराई थी भैया इसने अपने समय में, ठीक है। किसने? इल्तुतमिश ने बेटा। क्लियर भैया? चलिएगा बेटा आगे देखते हैं बच्चे। In whose reign did the South African traveller Ibn Battuta visit India? किसके समय में आया भैया? हुमायूं, अकबर, एमबीटी या अलाउद्दीन खिलजी?
तो भैया एमबीटी के टाइम में इब्न बतूता भारत आया साथियों। अफ्रीकी यात्री है बस बेटा ये। कहाँ से आया था भैया? मोरक्को। कब आया? थर्टीन थर्टी थ्री में भैया। इसको क्या बनाया गया भैया? काजी ऑफ़ दिल्ली। कौन सी किताब लिखी थी भैया इसने? रेहाला या सफरनामा, जिसमें इसने अपने द्वारा की गई यात्राओं का वर्णन किया था साथियों। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं बेटा। The first Turk to India was, Bharat पर प्रथम तुर्क आक्रमण करने वाला कौन था बेटा इनमें से? महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी, चंगेज खान या तैमूर लंग? जी बेटा, काजी की मतलब एक तरीके का धर्म न्यायाधीश, धर्म से जुड़े हुए जो फैसले लेता है बेटा, काजी कहलाता है। वही तो काजी साहब थे जिन्होंने बेटा पाकिस्तान की ये हालत कर दी थी, याद करो, हैं? जब तारा सिंह वहाँ सही सलामत मान गया पाकिस्तान में, शांत था बेचारा। अगर वो काजी साहब ना आते कि कहो हिंदुस्तान मुर्दाबाद, तो तारा सिंह आज पाकिस्तान की यह हालत ना कर देता। बेचारों के पास एक नल थी, एक हैंडपंप था, उसे भी उखाड़ लाया। और जब से तारा सिंह आया है तब से भैया पाकिस्तान की यह हालत हो गई। तो काजी साहब को भी भैया थोड़ा सा सोच समझ कर रिएक्ट करना चाहिए था वहाँ। अब देखो आ रहा दोबारा, पता नहीं क्या क्या लाएगा। है भाई, नहीं है तो कौन था साथियों? महमूद गजनवी साथियों। साथियों ऐसा बताते हैं एक हजार एक से लेकर के एक हजार सत्ताईस तक इसने कुल सेवनटीन टाइम्स आक्रमण किया है इंडिया पर, कुल सत्रह बार बेटा, एक हजार एक से लेकर के एक हजार सत्ताईस तक बेटा। चलो भैया आगे देखते हैं बेटा। Who was the last ruler of Lodi dynasty? Lodi dynasty का अंतिम सुल्तान कौन था? बहलोल लोदी, इब्राहिम लोदी, दौलत खान लोदी या भैया सिकंदर लोदी? सर आप फ़िल्में बहुत देखते हो, कहो तो ना देखें बेटा, हैं भैया? अब ना देखे जाते फ़िल्म विल्म भैया, वरना पहले जब जवानी थी ना, जब तुम्हारी उम्रों में थे, तब बहुत देखी है बेटा।
अब तो भैया अरसा बीत गया फ़िल्में देखे हुए, टाइम ही ना मिलता, तुम्हें नई नई चीज़ सोचते रहो, पढ़ाते रहो, पढ़ते रहो, बस यही है सब कुछ। इब्राहिम लोदी बेटा। अच्छा बेटा एक बात और मैं बता दूँ, लोदियों के काल को जो है ना मकबरों का काल कहा जाता है। मकबरों का काल किस राजवंश को कहा जाता है, ठीक है, तो इसे कहते हैं बेटा, यानी कि पीरियड ऑफ़ टोम्ब। चलिए आगे देखते हैं बेटा, who defeated whom in the second battle of Tarain बेटा। तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया भैया? मकबरा मतलब, वाह कपिल जहरिया साहब, मकबरा भैया एक तरीके का यादगार स्मारक, जैसे ताजमहल है तो मकबरा है, यानी कि जहाँ बेटा किसी को दफनाया जाए मरने के बाद। तो भैया महमूद गजनवी ने किसको हराया? पृथ्वीराज चौहान को। कब? 1192, ये हुआ था 1191 बेटा। Who started the practice of sijda and pabos in the royal court बेटा? सिजदा और पाबोस नाम की प्रथा बेटा किसने चलाई? इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक बेटा? तो भैया बलबन साथियों, जो कब सुल्तान बना था भैया? बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी बेटा। इसने अपने आप को क्या कहलवाया था भैया? जिल ए इलाही, ठीक है जी। इसने बेटा तुर्क ए चहलगानी का इसने बंद करवा दिया था, एबोलिश्ड तुर्क ए चहलगानी बेटा। इसने क्या दिया था भैया? थ्योरी ऑफ किंगशिप, यानी कि राजत्व का सिद्धांत।
ठीक है जी। इसने भैया आपका एक और नीति दी थी जिसका नाम है आयरन एंड ब्लड या ब्लड एंड सॉर्ड। यही है वो बादशाह सलामत साथियों, बलबन भाई। इसने भैया आपका नवरोज फेस्टिवल भी भैया आपका पहली बार मनाया है साथियों, ठीक है। तो ये कहानी है किसकी? बलबन भाई की, ठीक है। और क्या बनाया था इसने? लाल महल। क्लियर भाई? तो देख लो बेटा, इस तरीके से रिवीजन हो जाता है यहाँ। The original name of Alauddin Khilji was, Alauddin Khilji का वास्तविक नाम आपका क्या था? अलाउद्दीन खिलजी का, आंख फिर दिक्कत कर रही है यार। अलाउद्दीन खिलजी का वास्तविक नाम आपका क्या था भैया? तो भैया क्या है? अली गुरसस्प भाई, ठीक है जी। अलाउद्दीन खिलजी कब राजगद्दी पर बैठा? बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह बेटा। कौन था जी ये? भतीजा था, नेफ्यू ऑफ जलालुद्दीन खिलजी। तो जिसने अपने चच्चा जान को अल्लाह को प्यारा किया और राजगद्दी पर बैठा बेटा, ठीक है। तो परमानेंट आर्मी रखने वाला पहला व्यक्ति था भैया, परमानेंट आर्मी रखी बेटा, ठीक है ना। Cash payment, ID card, canteen system, घोड़ों को दागने का सिस्टम, ठीक है जी, बाजार नियंत्रण प्रणाली। तेरह सौ तीन ईस्वी में कौन सा जीता इसने? चित्तौड़गढ़। इसका जो सेनापति था भैया उसका नाम था मलिक काफूर। क्या नाम था? मलिक काफूर। क्या कहते थे इसको? हजार दिनारी, क्योंकि इसको एक हजार दिनारों में खरीदा गया था। कहां से? गुजरात से बेटा। इसने भैया क्या क्या बनवाए हैं, क्या क्या इमारतें बनवाई? होज खास बनवाई, सीरी फोर्ट बनवाया, हजार खंबा महल बनवाया, हजार खंबा महल, तीनों कहाँ है? दिल्ली में भैया। ठीक है जी। अमीर खुसरो इसके साथ था, इसके दरबार में था अमीर खुसरो भाई अपना। ठीक है, क्लियर भैया? तो देख लीजिएगा भैया। अब बोर्ड पर कोई जगह सी नहीं बच रही, वरना और दो चार बात लिख देते। जी बेटा, अलाई दरवाजा भी लिख लीजिएगा, अलाई दरवाजा। ठीक है भाई, चलिए आगे देखते हैं बेटा। और चित्तौड़गढ़ का नाम क्या रखा था इसने? खिजराबाद, अपने बेटे के याद में खिजराबाद। चले भाई आगे। मलिक काफूर वाज कोल्ड हजार दिनारी because, क्यों कहते थे भैया? उसे एक हजार दिनारों में खरीदा गया, वह एक हजार सैनिकों का प्रधान था, उसके पास एक हजार गांवों का स्वामित्व था, या इनमें से कोई भी नहीं बेटा। क्योंकि भैया इसको एक हजार दिनारों में खरीदा गया था। कहां से खरीदा गया था भैया? गुजरात से। गुजरात से। एक्चुअल में था क्या, जब गुजरात पर अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने आपका आक्रमण किया था, तो अलाउद्दीन खिलजी का कमांडर था बेटा एक, जिसका इस गुजरात के दौरान एक सेनापति था इसका, उसका नाम था जी नुसरत खान। क्या नाम था? नुसरत खान। तो नुसरत खान को ये पहली बार मिला था। तो नुसरत खान इसकी बहादुरी से बहुत फेमस हुआ था, प्रभावित हुआ, तो इसने इसको खरीदा था। फिर ये आपका अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति बन जाता है। By whom was the city of Agra founded भैया? आगरा शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई है? फिरोज तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या सिकंदर लोदी बेटा? By whom was the city of Agra founded बेटा? तो आपका सिकंदर लोदी साथियों, 1504 ईस्वी में, 1506 में इसको राजधानी बना दिया। By whom was the Quwwat ul Islam mosque built बेटा? कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई है?
किसके द्वारा बनाई गई है बेटा? कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद बेटा। राहणे जी, अब बेटा आपकी समझ में आ गया होगा कि मैं पोल क्यों नहीं करा रहा हूं इस सेशन में, क्योंकि देखो पोल में थोड़ा सा टाइम लगता है ना, फिर ये डिटेल डिस्कस नहीं हो पाती जो मैं रिवाइज आपका करा देता हूं बेटा। सारी चीजें आपको एक ही जगह कंपाइल करके सारी चीजें मिल जाती है ना। जिस दिन मैं कंबाइन टेस्ट टेस्ट लूंगा केवल आपका स्पेशली, उस दिन बेटा ये कराऊंगा। तो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1210 बेटा। कौन है जी ये? फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत, ठीक है जी। कौन था जी ये? स्लेव ऑफ मोहम्मद गोरी, इसीलिए बेटा इसे स्लेव डायनेस्टी भी आपका कहा जाता है। स्लेव डायनेस्टी भी कहा जाता है बेटा, ममलुक डायनेस्टी भी कहा जाता है, ममलुक डायनेस्टी, ठीक है जी। चलिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक की जब कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं हम या आर्किटेक्चर की बात करते हैं कि इसने क्या-क्या इमारतें भारत में बनवाई, तो इनमें एक नाम तो भैया आपका आता है कुतुब मीनार का, एक नाम आता है जी आपका कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का, जो आपकी भारत की पहली मस्जिद आपकी मानी जाती है, फर्स्ट मॉस्क्यू ऑफ इंडिया यही है साथियों, ठीक है जी। और आपका अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ये बेटा ये भी एक्चुअल में एक क्या है, मस्जिद है। इसका नाम अजीब है लेकिन कहां पर है, अजमेर में भैया। तो ये भी वास्तव में क्या है, एक मस्जिद है साथियों। बेटा बाबू कल, बाबू सैटरडे है ना कल, बाबू छह घंटे क्लास होती है मेरे डेली, पॉसिबल नहीं है बेटा। मैं करा दूंगा, परेशान मत ना हो यार, मैं सब कुछ करा दूंगा, परेशान मत ना हो आप, ठीक है ना, परेशान मत हो कैसी भी बेटा। जब हम बात करते हैं बेटा इसके टाइटल की या इसकी उपाधियों की, तो एक टाइटल इसकी लाख बख्श, एक टाइटल बेटा इसकी पील बख्श, एक टाइटल है इसकी भैया कुरान खां, एक टाइटल है भैया इसकी हातिम सेकंड, हातिम सेकंड बच्चे, ठीक है। तो ये आपका कुतुबुद्दीन ऐबक बेटा। चलिएगा, whose daughter was Razia Sultan, Razia Sultan इनमें से किसकी बेटी थी बेटा?
जी बेटा, इसकी जो राजधानी थी वो लाहौर थी। बिल्कुल सही बेटा। आप परेशान मत ना हो यार, तुम्हें मेरी एफर्ट में कोई कमी नहीं मिलेगी बेटा। चाहे मुझे कितनी मेहनत करनी हो आप लोगों के साथ। आप लोगों को हिस्ट्री समझानी है, आप तक कंटेंट पहुंचाना तो पहुंचाना है। तराइन का पहली लड़ाई बेटा किस किस के बीच में आपकी हुई है? किस किस के बीच में? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान। जबकि विनर कौन रहा बेटा इसका? ये विनर रहा था पृथ्वीराज चौहान बेटा। Who among the following was the first Tughlaq Sultan of Delhi बेटा? कौन था साथियों इनमें से तुगलक वंश का संस्थापक? ग्यासुद्दीन, मलिक तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक? कौन था बेटा? तो भैया ग्यासुद्दीन तुगलक, ठीक है जी, जिसका वास्तविक नाम क्या था? गाजी मलिक। तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक इसका शासन रहा था साथियों तुगलक डायनेस्टी, जिसमें ग्यासुद्दीन तुगलक का शासनकाल तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस तक आपका माना जाता है साथियों। इसने एक शहर बसाया बेटा जिसका नाम है तुगलकाबाद, आज भी है जी ये तुगलकाबाद सिटी, कहां पर? दिल्ली में। निजामुद्दीन औलिया के साथ इसकी दुश्मनी थी जी, है ना, जिसने क्या कहा था? हुनुज दिल्ली दूरस्थ बेटा। चलिएगा, in whose reign was Al Biruni a historian, ये अच्छा क्वेश्चन है। अल बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? ये क्वेश्चन शायद मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर खुद देना पड़ेगा बेटा।
चलो भैया, तो बेटा अल बरूनी था महमूद गजनवी। बेटा जब ये महमूद गजनवी आया था ना, तो इसके दरबार में तीन प्रमुख व्यक्ति थे, जिनमें एक नाम है अलबरूनी। विपुल बेटा किसी और बैच में भी पढ़े हुए हो, ईमानदारी के साथ बताना बेटा। उतबी और फिरदौसी। तो जो अलबरूनी था बेटा, इसने किताब लिखी है साथियों, तहकीक ए हिंद या किताब उल हिंद। इसने बेटा विपुल बेटा, क्योंकि आ, कौन से वाले बैच में, ठीक है जी, जो उतबी है बेटा इसकी है जी किताब उल यामिनी। अच्छा तुम सारे सीजीएल वाले भी हो भाई। अरे यार तुम अपना टाइम क्यों खराब कर रहे हो यार यहाँ, है भाई, तुम अपना टाइम क्यों खराब कर रहे हो भाई? अगर पहले पढ़े हुए हो यार, कीमत नहीं समझ रहे बेटा टाइम की आप लोग। अच्छा ओके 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 बेटा, तो ये तीनों इसके दरबार में थे। और बेटा अगर कोई पहले पढ़े हुए हैं ना ये सब चीजें हिस्ट्री, तो बेटा दोबारा से टाइम खराब मत करो अपना आप लोग। अगर पहले एक बार पढ़ चुके तो मैं तुम्हें सच्चाई बता रहा हूँ, एक बड़ा भाई होने के नाते बेटा, क्योंकि समय बहुत कीमती है, और जब आपने ये सब चीजें एक बार पढ़ ली तो फिर परेशान मत हो, फिर तो बेटा प्रैक्टिस लगाओ, ऑनलाइन लगाओ चाहे ऑफलाइन लगाओ, कैसे भी, क्योंकि हिस्ट्री हिस्ट्री है। अब चाहे बेटा आप कहीं भी पढ़ लो इस पूरे भारतवर्ष में, महमूद गजनवी 1001 में आया तो 1001 में ही आएगा। महमूद गजनवी ने 1025 में सोमनाथ को लूटा तो 1025 ही रहने वाला है। गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक ही रहेगा, कोई कुछ नहीं बदलने वाला। यही हिस्ट्री है।
तो इससे अच्छा ये कि इसे फिर टाइम को आप अच्छी जगह स्पेंड करें, जहाँ आपकी कमजोरी है वहाँ आप उस सब्जेक्ट में पढ़ना स्टार्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक लगाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें हिस्ट्री के एमसीक्यू की या कुछ भी। मैं तो यही सलाह देता हूँ बेटा बच्चों को, जब एक बार आपने कंप्लीट कर लिया। देखो बस अंतर क्या आता है बेटा, कोई टीचर की टीचिंग स्टाइल अलग होती है, 19-20 का अंतर है। कोई टीचर एक फैक्ट दो फैक्ट कम बताएगा, कोई टीचर दो फैक्ट आपको ज़्यादा बता देगा। कोई टीचर आपको उलूल जुलूल फैक्ट बता करके आपको इन अपनी तरफ आकर्षित कर लेगा, कोई बेटा नपातोला बताएगा केवल जो एग्जाम में ओरिएंटेड होते हैं। तो थोड़ा सा आपको भी ये चीज़ें ध्यान देनी है बेटा, है ना। चलिएगा बेटा, चलिएगा। Who was the first sultan of Delhi Sultanate who kept a standing army बेटा, यानी कि जिसने अपने पास में स्थायी सेना रखी। इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक बेटा। तो भैया कौन है अपना? अलाउद्दीन भाई। Which of the following statement is correct incorrect regarding Balban? Incorrect बतानी है। बलबन से जुड़ी हुई इनमें से कौन सी सब असत्य है? उसने चालीसा दल से संबंधित सामंतों का दमन किया, कानून एवं व्यवस्था की बहाली के लिए उसने लोहा एवं रक्त की नीति अपनाई, उसने केंद्रीय सैन्य विभाग दीवान ए अर्ज की स्थापना की, या इनमें से कोई भी नहीं बेटा। अरे भैया सारे सही हैं बेटा, सारे। What is the incorrect sequence of the following dynasties that ruled India बेटा? गुलाम डायनेस्टी भैया 1206 से 1290 रही, खिलजी डायनेस्टी 1290 से 1320 रही, तुगलक डायनेस्टी कहाँ ये रही भैया 1320 से 1414 रही, सैयद बेटा 1414 से 1451 रही, और भैया लोधी डायनेस्टी 1451 से 1526 रही। तो एक दो पाँच ये क्रम बनेगा भैया, एक दो पाँच चार तीन बेटा।
Which one of the following is the correct sequence of the early rulers of the slave dynasty? Early ruler बेटा कौन थे स्लेव डायनेस्टी के? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान या आराम शाह? चलिएगा बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1210 बेटा, ठीक है। इसके बाद भैया आपका बना आराम शाह 1210 से 1211, फिर आपका बना इल्तुतमिश 1211 से 1236, फिर आई रजिया बीबी 1236 से 40। ये क्रम था। तो एक चार दो तीन बेटा, एक चार दो तीन बेटा, ये गलती कर बैठे हो आप लोग। Where did M B T die बेटा? मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ हुई? थट्टा, दिल्ली, दौलताबाद या लाहौर बेटा? तो भैया कहाँ हुई थी? थट्टा, सिंध। कब? तेरह सौ इक्यावन में बेटा। Who was the author of Tabaqat e Nasiri बेटा? शेख जमालुद्दीन अल बरूनी, मिनहाज उस सिराज या जियाउद्दीन बरनी बेटा? चलेगा बेटा, तो मिनहाज उस सिराज बेटा, इसने लिखी है तबकात ए नासिरी बेटा। और साथियों जिसको इसने ये डिनोट की थी उसका नाम है जी नसीरुद्दीन महमूद नाम का एक शासक हुआ था, कोई बहुत बड़ा शासक नहीं था। किस डायनेस्टी में था? गुलाम डायनेस्टी में, गुलाम डायनेस्टी में, ठीक है जी। कब लिखी थी? 1260 के आसपास बेटा, ठीक है भैया। तो इसके ये समर्पित की गई थी। अच्छा मुझे ये बताओ बेटा कि इस वाली फाइल में अभी आपके टाइम क्योंकि हो चुका है, अभी आपके इस फाइल में बेटा क्वेश्चन बचे हुए हैं पांच और, ठीक है ना। तो इन पांच क्वेश्चनों को बेटा आप स्वयं कर लेना बेटा। तो साथियों आज हमने क्या पढ़ा?
Delhi Sultanate part four पढ़ा, ठीक है जी। बेसिकली लोदी एंड सैयद। और क्या करा हमने, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाए बेटा, ठीक है भाई। तो पाँच क्वेश्चन है बेटा इसमें बचे हुए, तो उन पाँच क्वेश्चनों को आप स्वयं करेंगे, एक बार देखेंगे बेटा खुद ही। तो कल साथियों मिलेंगे फिर हम और आप लोग एक नए सेशन के साथ, मुगल डायनेस्टी के साथ। तो सभी साथी बेटा तैयार रहिएगा उस टाइम जुड़ने के लिए भी, ठीक है। तो चलिएगा, उम्मीद करता हूँ साथियों आज का सेशन भी आप लोगों को अच्छा लगा होगा, कुछ नई चीज़ें मिली होंगी, प्रैक्टिस भी हो गई अब आप लोगों की, ठीक है। चलिएगा, तो जय हिंद, जय भारत बेटा।